श्री सद्गुरु देवाय नमः। भाइयों बहनों, इस संसार में हर जीव दुखी है। कोई तन का दुखी है तो कोई मन का दुखी है और तो कोई धन का दुखी है। प्रारब्धवश हर जीव दुखी है। जब सभी दुखी हैं तो सुखी कौन है? केवल वही सुखी है जो निरंतर भगवान का सुमिरन करता है, जिसने परमात्मा की शरणागति ले ली है। क्योंकि एक बार जब प्रभु या सदगुरु भगवान की शरण में आ गए तो आपका सभी कुछ वही देखते हैं। अगर आपको कोई दुख मिलता भी है तो वह भी उनका प्रसाद मालूम पड़ता है। भक्त हर हाल में उनका धन्यवाद देता है कि प्रभु आप जो भी करते हैं वह हमारे भले के लिए ही करते हैं। भक्त अपने भगवान से यही प्रार्थना करता है कि जब तक मेरी सांस चलती रहे प्रभु आपका भजन करता रहूं, आपका नाम जपता रहूं, मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए, मुझे आप चाहिए। यह प्रार्थना जब जीव भगवान या अपने सदगुरु से भाव और विश्वास के साथ करता है तो प्रभु बहुत खुश होते हैं, क्योंकि कलयुग में हर कोई अपनी कामनाओं की एक लंबी लिस्ट लेकर ही मंदिर जाता है। भगवान किसी को नहीं चाहिए, भगवान से सबको चाहिए। भगवान को निष्काम भक्त ही पसंद है। उनकी भक्त भाव और विश्वास से की गई प्रार्थना को वो जरूर स्वीकार करते हैं। तभी तो संतजन और शास्त्र प्रार्थना पर विशेष जोर देते हैं, क्योंकि कई बार यह देखा गया है कि केवल भाव और विश्वास के साथ जीव भगवान की प्रार्थना करता है तो वह करुणा निधान बिना देरी किए अपने भक्त की प्रार्थना को स्वीकार करके उस जीव का कल्याण कर देते हैं। लोग जब इस दास से प्रश्न करके अपनी समस्या को बताते हैं तो यह दास भी उनसे सबसे पहले भाव और विश्वास के साथ प्रतिदिन भगवान से प्रार्थना करने का ही की ही सलाह देता है। पता नहीं तीनों लोकों के स्वामी परमपिता परमात्मा भक्त वत्सल भगवान आपकी प्रार्थना से प्रसन्न हो जाए और आपका कल्याण तुरंत कर दें, क्योंकि प्रार्थना में बहुत शक्ति है। आप जो कथा सुना सुनने जा रहे हैं वह Gokul Bhawan Ayodhya यूट्यूब परिवार के सदस्य बूंदी जिला निवासी कालू लाल बंजारा ने अपना अनुभव भेजा है। उनके अनुभव को जानकर आप भी प्रार्थना की शक्ति को जान सकेंगे कि कैसे केवल एक बार की प्रार्थना को सुनकर भगवान ने उसका कल्याण कर दिया। आज वही कथा यह दास आपके सामने प्रस्तुत कर रहा है। इस कथा को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक अवश्य देखिएगा। उससे पहले जिन लोगों ने Gokul Bhawan Ayodhya यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबा दें, जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन लगातार आपको मिलते रहें। मेरा नाम कालू लाल बंजारा, राजस्थान के बूंदी जिला का रहने वाला हूँ। सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे राम नाम जप से गुरु वाल्मीकि जी को रामायण लिखने का अवसर मिला था, उसी तरह इस कलयुग में आपको भगवान ने चुना है। भगवान श्री राम जी की ही कृपा है जो आप उनके नाम जप के चमत्कार बतलाकर हम जैसे अज्ञानी को विश्वास दिला रहे हो कि कलयुग में भगवान के नाम से बढ़कर और कुछ नहीं।
नाम जप से असंभव भी संभव हो जाता है। जिसको भी भगवान और भगवान के नाम पर विश्वास होगा उसका कल्याण अवश्य होगा। यह मैं अच्छी तरह समझ चुका हूँ। मेरे जीवन में जो चमत्कार हुआ मैं उसे आज आपको बताना चाहता हूँ, ताकि उस चमत्कार को सुनकर सभी संत भगवान के भक्तों का विश्वास बढ़े। गुरुजी, सन 2017 में मेरी शादी हुई। सभी कुछ अच्छा चल रहा था, हम दोनों बहुत खुश थे। यह बात सन 2018 की है। मेरी घरवाली के पेट में अचानक दर्द शुरू हो गया। पहले तो घर पर ही उसकी दवाई दी, किंतु कोई फर्क नहीं पड़ा तो उसे डॉक्टर को दिखाया, किंतु डॉक्टर की दवा भी काम नहीं कर रही थी। कोई दूसरा उपाय जब समझ में नहीं आया तो तुरंत इसको कोटा जिला के एक अस्पताल में एडमिट करा दिया। दो दिन में डॉक्टर ने उसकी सारी जांचें कराई। जांच रिपोर्ट आने के बाद डॉक्टर ने बताया कि आपकी घरवाली की दोनों किडनी खराब है और इसका इलाज हमारे पास नहीं है। फिर मैंने उससे भी बड़े अस्पताल में उनको एडमिट कराया। तब मेरी पत्नी गर्भवती भी थी। तब उस डॉक्टर ने भी एक दिन रखकर उसने भी ना बचने की का जवाब दे दिया। बोला, आप इसे जयपुर ले जाइए, वहाँ शायद कुछ हो सके। मैं निराश हो गया और उसको एक गाड़ी में करके जयपुर ले आया। दो दिन जयपुर अस्पताल में रखा गया। जयपुर वाले डॉक्टर ने भी मना कर दिया कि अब कुछ नहीं बचा, आप इनको ले जाएं। डॉक्टर ने उसे घर भेज दिया। मेरे पास इलाज के पैसे खत्म हो चुके थे। फिर घर वालों ने कहा, एक काम करते हैं, इसको सरकारी अस्पताल में एडमिट करा देते हैं, इसको घर पर नहीं मरने देंगे, जो भी होगा हॉस्पिटल में ही हो जाएगा। गुरुजी, फिर मैं उसको और पापा मम्मी को अस्पताल छोड़कर घर आ गया। मेरे घर पर श्री सत्यनारायण भगवान की एक तस्वीर रखी थी। मैं उनके सामने खड़े होकर मनी मन प्रार्थना की कि हे मेरे प्राणनाथ, मेरी पत्नी की के प्राणों की रक्षा करो और हम दोनों की जोड़ी को सदा बनाए रखो। प्रार्थना करते करते मेरी आंखों से लगातार अश्रुधारा बह रही थी। मैंने कहा, आपके सिवाय मेरा कोई सहारा नहीं है, यदि आप भी ठुकरा देंगे तो मैं कहाँ जाऊंगा। मैं भगवान के सामने काफ़ी देर तक खड़ा रोता रहा। कुछ देर के बाद मुझे अचानक विश्वास हो गया कि मेरी पत्नी ठीक हो जाएगी। मेरे मन में एक खुशी की लहर सी मैंने अनुभव की। आपको बता दूं कि धीरे धीरे मेरी दस दिनों से मेरी पत्नी की पेशाब बंद थी, वह पेशाब आने लगी। सात दिन बाद डॉक्टर ने बताया कि 80 परसेंट बचने का चांस हो गया है और सभी डॉक्टर हैरान थे कि इसकी दोनों ही किडनी अपने आप ठीक कैसे हो गई और उसके पेट में जो बच्चा था उसको भी कोई हानि ना पहुंची। अब मेरी पत्नी उस बीमारी की एक भी गोली नहीं खाती, वह श्री हरि की कृपा से पूरी तरह से ठीक है। उसके बाद एक लड़की और दो लड़कों का जन्म हुआ और अब मैं श्रीमन नारायण नारायण का जाप करता हूँ और मेरा पूरा विश्वास है कि कितना भी बड़ा दुख हो, अगर जो व्यक्ति भगवान की शरण में चला जाए तो उसका दुख का निवारण जरूर होगा। गुरुदेव, मैंने तो प्रार्थना ही की थी, तब प्रार्थना में भी प्रभु इतना सब कुछ कर सकते हैं, मेरी पत्नी का जीवन लौटा सकते हैं, तो फिर उस मालिक का नाम में न जाने कितनी शक्ति होगी, अनुमान नहीं लगाया जा सकता है।
सच में भगवान के नाम की शक्ति का अंदाजा लगा पाना किसी की बस में नहीं। भगवान का पावन नाम और प्रार्थना कल्याण करती ही करती है। भाई बहनों, आपने देखा, भाव और विश्वास के साथ आप जो कार्य करते हैं उसमें सफलता मिलती ही मिलती है, फिर वह चाहे प्रार्थना हो या भगवान का नाम, कल्याण तो होकर रहेगा। यहाँ तर्क का कोई स्थान नहीं होता। जहाँ तर्क है वहाँ भगवान नहीं होते। तभी तो कहते हैं ना, दिल से भगवान और दिमाग से संसार को देखोगे तो प्रभु की कृपा होकर रहेगी। आपको कथा अच्छी लगी हो तो कमेंट में जय श्री राम लिखना मत भूलिएगा, जिससे दास का मनोबल लगातार बढ़ता रहे और अच्छे प्रेरणादायक वीडियो आपको प्रस्तुत करता रहूं। आपसे निवेदन है, अगर आपके पास भी राम नाम का अनुभव हो तो उसको मेरे ईमेल या व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं, जिस पर वीडियो बनाकर अपने चैनल में अवश्य प्रस्तुत करूंगा। ईमेल का पता, व्हाट्सएप नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। जय श्री राम।